तो हे गाइस, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में हम चैप्टर में 20 लोकोमोशन मूवमेंट का थर्ड पार्ट देखेंगे, ठीक है। हमने पुराने वीडियोस में हम हमने जॉइंट्स को एक्सप्लेन कर दिया था, स्केलेटल सिस्टम को एक्सप्लेन कर दिया था। अगर आपको वो वीडियो भी चेकआउट करनी है तो हमारी हमारे डिस्क्रिप्शन के हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम मसल्स के बारे में डिटेल में जानेंगे कि भाई कैसे मसल्स काम करते हैं, ठीक है, कैसे हम मसल कैसे मसल कॉन्ट्रैक्ट करती है, मसल कौन कौन सी होती है, हम सारी चीज़ें जानेंगे, ठीक है। हम ये भी जानेंगे कि लोकोमोशन क्या होता है, मूवमेंट क्या होता है, दोनों के बीच में डिफरेंस क्या होता है। हम एक एक चीज़ को डिटेल में समझेंगे, ठीक है। तो चलिए इस चैप्टर को शुरू करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि लोकोमोशन क्या होता है और मूवमेंट क्या होता है, ठीक है। तो देखो मूवमेंट क्या होता है सबसे पहले ये जान लेते हैं कि भाई मूवमेंट होता क्या है, ठीक है। देखो जैसे कि हम बोलते हैं ना कि जैसे कि ह्यूमन बींग्स होते हैं वो मूव कर सकते हैं limbs, jaws, eyelids, tongue etcetera. मतलब कोई भी ऐसा मूवमेंट जिसमें जिसकी वजह से प्लेस और लोकेशन चेंज नहीं हो रही हो तो उसे हम मूवमेंट बोलेंगे। जैसे कि आपने अभी हाथ हिलाया, जैसे कि हम बाल संवारते हैं, वो भी एक तरह से मूवमेंट है, लेकिन उसमें कोई प्लेस चेंज नहीं हुई, नहीं उसके अंदर कोई लोकेशन चेंज हुई, तो इसके लिए हम उसको बोलेंगे मूवमेंट, ठीक है। ये होता है एक मूवमेंट। बात करें हम लोकोमोशंस की, तो कुछ ऐसे मूवमेंट्स होते हैं जिसकी वजह से प्लेस और लोकेशन बदल जाते हैं। जैसे कि हम यहाँ से मान लीजिए मैं कोचिंग गया, तो यहाँ से मैं कोचिंग गया तो लोकोमोशन हुआ, मैं एक जगह से दूसरी जगह गया, ठीक है। ये होता है लोकोमोशन, ये होता है लोकोमोशन मूवमेंट में डिफरेंस भी एक तरह से आप कह सकते हो, ठीक है। तो कुछ एग्जांपल्स है, जैसे कि लोकोमोशन का एग्जांपल हो जाएगा आपको समझाने के लिए क्या दूँ, जैसे कि वॉकिंग हो गया, रनिंग हो गया, क्लाइंबिंग हो गया, ठीक है, स्विमिंग हो गया, ओके, ये सब सारे लोकोमोटरी मूवमेंट्स हैं। बात करें मूवमेंट्स ऑफ, मतलब ऐसे नॉर्मल मूवमेंट्स का एग्जांपल दूँ तो जैसे आईलिड्स, ठीक है, टंग से सब जितने मूवमेंट्स करते हैं सारे आ, हो जाएंगे आपके, मतलब ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आ, आगे बढ़ा जाए। यहाँ पर एक आ, मतलब यहाँ पर एक लाइट एक डेफिनेशन आती है, ठीक है। तो उस डेफिनेशन हम देखते हैं वो इंपॉर्टेंट है। जैसे कि इसमें बोला जाता है कि भाई सारे all locomotions are movements but all movements are not locomotions. इसका कहने का मतलब क्या है कि भाई सारे लोकोमोशन जो होते हैं वो मूवमेंट्स होते हैं, पर सारे मूवमेंट्स लोकोमोशन नहीं होते हैं। थोड़ा कंफ्यूजिंग है, चलिए एक बार फिर से देखते हैं, समझते हैं क्या कह रहा है लाइन कि भाई सारे लोकोमोशंस मूवमेंट्स होते हैं। हम जानते हैं कि लोकोमोशन और मूवमेंट होता है। मैं यहाँ से मान लीजिए कोचिंग जाऊंगा तो मेरा कुछ ना कुछ तो मूवमेंट होगा, तो सारे लोकोमोशंस मूवमेंट होंगे, पर सारे मूवमेंट्स लोकोमोशन नहीं होंगे। हम सिर्फ मूवमेंट कर रहे हैं, मान लीजिए मैं सिर्फ अपने बाल संवार रहा हूँ तो उसमें कोई प्लेस और लोकेशन चेंज थोड़ी हो रहा है, तो उसको हम लोकोमोशन नहीं कह सकते, वही समझाया जा रहा है यहाँ पर, तो ठीक है। तो ये वाला हमारा पार्ट लोकोमोशन मूवमेंट हो गया। अभी हम टाइप्स ऑफ मूवमेंट देखेंगे, भाई कितने टाइप के मूवमेंट्स होते हैं।
तो बेसिकली तीन टाइप के मूवमेंट होते हैं हमारी बॉडी में। नेमली कौन कौन से होते हैं? एमोबॉइड मूवमेंट होता है, सिलरी होता है, सिलरी मूवमेंट होता है और मस्कुलर मूवमेंट होता है। कौन कौन से होते हैं? एमोबॉइड मूवमेंट होगा, सिलरी मूवमेंट होगा और मस्कुलर मूवमेंट होगा। डिटेल में हम देखेंगे कि, कि एमोबॉइड मूवमेंट क्या होता है, सिलरी मूवमेंट क्या होता है, मस्कुलर मूवमेंट क्या होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। एमोबॉइड मूवमेंट, ठीक है, यहाँ पर क्या होता है, कुछ स्पेशलाइज सेल्स होते हैं हमारे बॉडी में, जैसे कि मैक्रोफेजेस और ल्यूकोसाइट्स जो ब्लड के अंदर होते हैं और एग्जिबिट करते हैं एमोबॉइड मूवमेंट। ये ब्लड के अंदर जो ल्यूकोसाइट्स और मैक्रोफेजेस होते हैं ये एमोबॉइड मूवमेंट करते हैं, ठीक है। और एक और, हाँ, जो एक और आपको समझाता हूँ, जैसे कि साइटोस्केलेटल एलिमेंट जो होते हैं, जैसे साइटोस्केलेटल एलिमेंट्स जैसे कि माइक्रोफिलामेंट्स जो इन्वॉल्व होते हैं एमोबॉइड मूवमेंट में हमारी बॉडी में, ओके। और ये स्यूडोपोडिया में भी पाया जाता है, ठीक है, एमोबा में भी पाया जाता है। ये अफेक्ट करता है, अफेक्टेड बाय स्यूडोपोडिया जो फॉर्म करता है स्ट्रीमिंग प्रोटोप्लाज्म एज इन अमोबा, ठीक है। एमोइड मूवमेंट बेसिकली इसके अंदर आ, क्या कहा जाता है कि कुछ स्पेशलाइज सेल्स होते हैं हमारे बॉडी में जो एमोबॉइड मूवमेंट एग्जिबिट करते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं हम सिलरी मूवमेंट्स की। तो सिलरी मूवमेंट्स क्या होता है? सिलरी मूवमेंट्स, ठीक है, सिलरी मूवमेंट्स क्या होते हैं, ये most of our internal tubular organs में होता है, ठीक है, जो लाइंड होते हैं सिलेटेड एपिथेलियम के द्वारा। ऐसे ऑर्गन जो लाइंड होते हैं सिलेटेड एपिथेलियम के द्वारा, वहाँ पर इंटरनल ट्यूबुलर ऑर्गन्स में ये होता है। जो कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट्स होता है सीलिया का ट्रैकाई के अंदर, वो हेल्प करता है रिमूव करने में डस्ट पार्टिकल्स और कुछ फॉरेन सब्सटेंसेस जो हमने सांस लिया है उसके एटमॉस्फेरिक एयर के साथ साथ वो भी आ जाते हैं, तो उसको प्योरीफाई करने में मदद करता है, ठीक है। कौन? सीलिया, ओके। जो पासेज होता है ओवा का through the female reproductive tract, वो भी फैसिलिटेट किया जाता है सिलरी मूवमेंट के द्वारा। समझ रहे हो मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ, सिलरी मूवमेंट, ठीक है, ओके। आगे बढ़ते हैं, मस्कुलर मूवमेंट की बात करें तो मस्कुलर मूवमेंट के अंदर क्या होता है तो हम सब जानते हैं, movement of our limbs, jaws, मतलब हमारे हाथों का मूवमेंट, हमारे पैरों का मूवमेंट, टंग एक्सेट्रा, ये सब के लिए मस्कुलर मूवमेंट की ज़रूरत पड़ती है और इसी को हम मस्कुलर मूवमेंट बोलते हैं, ठीक है। इतना समझ में आया आपको? समझ में आया एमोबाइड मूवमेंट क्या होता है, एमोबाइड मूवमेंट, सिलरी मूवमेंट और मस्कुलर मूवमेंट क्या होता है? एमोबाइड मूवमेंट बेसिकली आपके मतलब जैसे कि मैंने बताया ब्लड के अंदर आपके जो ल्यूकोसाइट्स और मैक्रोफेजेस हैं वो एग्जिबिट करते हैं एमोबाइड मूवमेंट, ओके। कुछ साइटोस्केलेटन एलिमेंट्स होते हैं जैसे कि माइक्रोफिलामेंट्स, वो भी इन्वॉल्व होते हैं एमोबाइड मूवमेंट में, ठीक है। साइटोस्केलेटन मतलब आपके एक्टिन, मायोसिन, ये सब जितने भी छोटे छोटे माइक्रोफिलामेंट्स हो गए, सारे के सारे इन्वॉल्व होते हैं एमोबाइड मूवमेंट में। सिलरी मूवमेंट जैसे कि मैंने बताया इसके अंदर सीलिया जो मतलब सिलरी मूवमेंट्स होता है ज़्यादातर इंटरनल ट्यूबुलर ऑर्गन्स में होता है जो लाइंड होते हैं सिलेटेड एपिथेलियम के द्वारा, ठीक है। और कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट होता है सीलिया का, ठीक है। जो इसमें जैसे कि इसमें दो एग्जांपल दिया था, ट्रेकाई के अंदर क्या होता है, ट्रेकाई के अंदर बेसिकली जो जो ट्रेकाई के अंदर जो होता है ना सीलिया, वो हेल्प करता है रिमूव करने में डस्ट पार्टिकल्स और कुछ फॉरेन ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस जो इनहेल किए जाते हैं एटमॉस्फेरिक एयर के साथ, उसको साफ करने में मदद करता है। पासेज जो होता है ओवा का थ्रू रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट वो फैसिलिटेट किया जाता है सिलरी मूवमेंट के द्वारा। और मस्कुलर तो बहुत सिंपल है, इसमें मूवमेंट होता है हमारे लिम्स का, जॉस का, टंग्स का, ये सब बेसिकली इसके लिए मस्कुलर मूवमेंट की जरूरत पड़ती है, जिसको हम मस्कुलर मूवमेंट बोल रहे हैं। तीनों चीज़ समझ में आई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हम मसल्स की बात करते हैं। मसल्स, ठीक है, ये हमारा मेन टॉपिक है मसल्स। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि मसल्स होता क्या है, मसल्स होते क्या हैं। तो मसल्स एक स्पेशलाइज्ड टिश्यू होते हैं, ठीक है, मेसोडर्मल ओरिजिन के होते हैं। Muscles is a specialised tissue of mesodermal origin. जो मसल्स होते हैं स्पेशलाइज्ड टिश्यू होते हैं, मेसोडर्मल ओरिजिन के होते हैं। ये मेस मेसोडर्मल ओरिजिन का मतलब आप नहीं समझ रहे होंगे। मेसोडर्मल ओरिजिन क्या होता है? मेसोडर्मल ये जो ले, ये एक लेयर होती है। अच्छा, जब हम एम्ब्रियोनिक स्टेज में होते हैं ना, तो वहाँ पर हमारे पास तीन लेयर्स होते हैं हमारी आ, मतलब स्किन के, मतलब हमारे पास तीन लेयर्स होते हैं। एक होता है एक्टोडर्म, एक होता है मेसोडर्म, एक होता है endoderm. Ectoderm outer most layer होता है, एंडोडर्म इनर मोस्ट लेयर होता है, मेसोडर्म बीच वाला लेयर होता है। अब तीनों लेयर से कुछ ऑर्गन्स फॉर्म होंगे, कुछ बॉडी बनेगी तीनों ऑर्गन, तीनों लेयर से। तो जो मेसोडर्मल से जो चीज़ें बनी होती है उसको हम मेसोडर्मल ओरिजिन बोलते हैं। तो जो मसल्स है वो मेसोडर्मल लेयर से बनी हुई है, इसलिए हम उसको मेसोडर्मल ओरिजिन बोल रहे हैं। और मसल की एक स्पेशलाइज्ड टिश्यू है, ठीक है। चालीस से पचास परसेंट जो बॉडी का वेट होता है ह्यूमन का, वो मसल्स के द्वारा होता है, ठीक है। इनकी स्पेशल प्रॉपर्टी होती है जैसे कि एक्साइटेबिलिटी, कॉन्ट्रैक्टिलिटी, एक्सटेंसिबिलिटी, इलास्टिसिटी। जैसे कि हम देख सकते हैं हमारी बॉडी बहुत लचीली है, मसल्स एक साथ तो नहीं एकदम ही टाइट है या फिर कुछ है नहीं, ठीक है। अब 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 बेसिकली मेन चीज़ें आती है, अब ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। जो लोको जो बेसिकली जो मसल्स होते हैं ना, ठीक है, मसल्स उनके लोकेशन के बेसिस पे हम मसल्स को तीन तीन टाइप्स में बांटते हैं, तीन कैटेगरीज में बांटते हैं। किस, क्या मैंने बोला कि जो मसल्स होते हैं उन लोकेशन के बेसिस पे हम मसल्स को तीन कैटेगरी में बांटते हैं। पहला होता है skeletal muscle, दूसरा होता है वाइसरल मसल और तीसरा होता है कार्डियक मसल। अब तीनों का हम डिटेल में समझेंगे कि क्या होता है, ठीक है। आगे बढ़ जाए, skeletal muscle की बात करते हैं। skeletal muscle क्या होता है? skeletal muscle ये क्लोजली एसोसिएटेड होते हैं skeletal components of the body के साथ। ये लाइन का मतलब समझिए, स्केलेटल कंपोनेंट्स के साथ मतलब बोन्स के साथ, ठीक है। बोन्स के साथ ये क्लोजली एसोसिएटेड होते हैं, कौन? skeletal muscles, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, they have a striped appearance under microscope and hence are called striated muscles. मतलब इनका एक, इनके पास इनका एक स्ट्रिप्ड अपीयरेंस होता है अगर आप इसको माइक्रोस्कोप से ऑब्जर्व करेंगे, और इसलिए हम इसको स्ट्रेटेड मसल्स भी बोलते हैं, क्योंकि इनकी एक्टिविटीज़ वॉलंटरी कंट्रोल में होती है। मतलब हम इस इनके जो मूवमेंट्स होते हैं skeletal muscles को हम कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। और ये प्राइमरली इन्वॉल्व होंगे लोकोमोटरी एक्शंस में, जो चेंज करेगा बॉडी पोस्चर्स को, बॉडी फंक्शंस को, ठीक है। ये होता है skeletal muscle हो गया आपका। अब बात करते हैं वाइसरल मसल्स के। तो ये जो मसल्स होते हैं ये लोकेटेड होते हैं inner walls of hollow visceral organs of the body, जैसे कि alimentary canal, reproductive tract etcetera. मतलब क्या कहा जा रहा है विसरल मसल्स के बारे में, हॉलो जितने भी हमारे ऑर्गन्स होते हैं, ठीक है, हॉलो विसरल ऑर्गन्स होते हैं हमारे बॉडी में, उसके जो लाइनिंग होती है, इनर वॉल्स की जो लाइनिंग, इनर वॉल्स होते हैं ना, वहाँ पर विसरल मसल्स प्रेजेंट होता है। क्या कहना समझ में आ रहा है? एग्जाम्पल में जैसे कि एलिमेंट्री कैनाल है, उसकी जो लाइनिंग है अंदर वाली वो विसरल मसल की है, ठीक है। और जो, जो रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट है, ठीक है, वहाँ पर भी अंदर में जो वाइसरल मसल्स होते हैं, ठीक है। तो ये कोई भी स्ट्रेशन एग्जिबिट नहीं करते हैं, ठीक है, और इसलिए हम इसको, ये स्मूथ होते हैं अपीयरेंस में, देखे जाने में स्मूथ होते हैं, इसलिए हम इसको स्मूथ मसल्स और नॉन स्ट्रेटेड मसल्स भी हम बोलते हैं। इनकी जो एक्टिविटी होती है ये इनवॉलंटरी होती है, ठीक है, मतलब हम इसको कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। ये असिस्ट करते हैं, असिस्ट करते हैं का मतलब एग्जांपल के तौर पे समझिए, ट्रांसपोर्टेशन करते हैं फूड का through digestive tract and sorry transportation of food करते हैं थ्रू द डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, और गैमेट्स का करते हैं थ्रू जेनिशियल ट्रैक्ट, ठीक है। इतना समझ में आया, वाइसरल मसल समझ में आया। आगे बढ़ते हैं, कार्डियक मसल्स की बात करें तो कार्डियक मसल्स मसल्स होते हैं हार्ट के। बहुत सारे कार्डियक मसल्स असेंबल होते हैं ब्रांचिंग पैटर्न में जो फॉर्म करते हैं कार्डियक मसल को। उनके अपीयरेंस के बेसिस पे कार्डियक मसल्स स्ट्रेटेड होते हैं, ये इन, ये इनवॉलेंट्री होते हैं नेचर में एज ऑब्वियस। और नर्वस सिस्टम मतलब यहाँ पर कोई भी इनवॉलेंट्री होते हैं, मतलब यहाँ पर आप इसको कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अब हमारा ये वाला टाइप्स ऑफ मसल्स ख़त्म होता है, ठीक है। अभी हम क्या समझें कि एक मसल फाइबर को हम डीप में समझेंगे कि मसल फाइबर में क्या होता है, उसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें हम होती है। मसल फाइबर कहने का मतलब है एक मसल का सेल, एक मसल का सेल। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने एक डायग्राम आपके सामने रखा है। डायग्राम में क्या दिखाया जा रहा है, ये एक मसल सेल है, मतलब मसल के अंदर एक सेल को हम अभी डीप में समझेंगे, ठीक है। एक सेल को समझ आना मतलब सारे सेल्स को समझ आना मसल्स के, इसीलिए तो मसल्स के जो सेल जैसे कि आप देख सकते हैं, मसल्स के सेल के डायग्राम में देख सकते हैं। मसल सेल हम किसको बोलेंगे, जैसे कि आप छोटे छोटे पार्ट देख रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर यहाँ पर ये मसल फाइबर्स हैं। मसल फाइबर का मतलब क्या होता है, मसल सेल। बेसिकली मसल के सेल को हम मसल फाइबर बोलते हैं। कंफ्यूज नहीं होना यहाँ पर कि मसल फाइबर कौन सा नया टर्म है, कोई नया टर्म नहीं है। मसल सेल को ही, जो सेल होता है मसल का, उसी को हम मसल फाइबर बोल रहे हैं। और यही मसल फाइबर जब ग्रुप में अरेंज होंगे तो इसको हम मसल बंडल बोलेंगे। क्या बोला मैंने, जो मसल फाइबर होंगे वो अगर ग्रुप में अरेंज्ड होंगे तो उसको हम बोलेंगे मसल बंडल। जिसका हम एक और टर्म देते हैं फैसिकल। फैसिकल कैसे बोलेंगे, मसल बंडल को। मसल बंडल के अंदर बहुत सारे मसल फाइबर्स हैं तो उसको हम फैसिकल बोलेंगे। इतना समझ में आया। और ये ब्लड कैपिलरीज तो आप देख ही रहे हो जहाँ से ब्लड ये सब आता है। और सार्कोलेमा हम आगे जाके समझेंगे, अभी हम समझेंगे कि क्या होता है। आगे बढ़ा जाए ठीक है, तो अभी हम आ, समझते हैं कि ये सारे कैसे कैसे काम करते हैं, क्या होता है, हम सब समझेंगे। हर ऑर्गेनाइज skeletal muscle हमारी बॉडी के अंदर नंबर ऑफ मसल बंडल से बना हुआ होता है। ठीक है, जो हर ऑर्गेनाइज skeletal muscle होता है हमारे बॉडी में वो नंबर ऑफ मसल बंडल्स या फिर कह लो फैसिकल से बना होता है, जो साथ में पकड़े हुए हैं कोल, जैसे जो वेसिकल्स है, जैसे कि आपने डायग्राम में देखा था, जो मसल बंडल है उसके अंदर बहुत सारे मसल फाइबर्स है, तो मसल फाइबर्स को पकड़ करके रखा है। ठीक है, कौन? वेसिकल्स ने। किसकी मदद से? कोलेजनस कनेक्टिव टिश्यू लेयर की मदद से, जिसे हम फैसिया बोलते हैं। हर मसल बंडल कंटेन करता है नंबर ऑफ मसल फाइबर्स, मतलब एक मसल बंडल में एक फैसिकल में बहुत सारे मसल मसल फाइबर्स होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ा जाए, मसल फाइबर जो होता है वो लाइंड होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के द्वारा, जिसको हम सार्कोलेमा बोलते हैं। प्लाज्मा मेम्ब्रेन को सार्कोलेमा बोलेंगे, जो एनक्लोज करेगा सार्कोप्लाज्म। सार्कोप्लाज्म क्या है? साइटोप्लाज्म को हम सार्कोप्लाज्म बोल रहे हैं। मसल फाइबर जो होता है वो syncytium, muscle fibre is a syncytium at the sarcoplasm contain many nuclei. क्या कहा जा रहा है? जो मसल फाइबर होता है, मसल फाइबर में जो सार्कोप्लाज्म होता है उसके अंदर बहुत सारे न्यूक्लियाई होते हैं। ठीक है, endoplasmic reticulum that is sarcoplasmic reticulum जो मसल फाइबर का होता है वो स्टोर हाउस होता है कैल्शियम आयंस का। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोला जा रहा है, ठीक है, मसल फाइबर्स का। और ये स्टोर हाउस होता है कैल्शियम आयंस का, यहाँ पर बहुत सारे कैल्शियम आयंस स्टोर होते हैं। जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है मसल फाइबर का वो ये होता है कि वह presence of large number of parallelly arrange filaments, ठीक है, सार्कोप्लाज्म में, जिसे हम मायोफिलामेंट्स बोलते हैं। मतलब इसका कैरेक्टर फीचर क्या है कि जो मसल फाइबर होता है वो प्रेजेंस ऑफ, इसके अंदर प्रेजेंट होता है large number of parallelly arrange filaments sarcoplasm के अंदर, मतलब साइटोप्लाज्म के अंदर, जिसे हम मायोफिलामेंट्स बोलते हैं या फिर मायोफिब्रिल्स बोलते हैं। मायोफिब्रिल्स हम इसको नॉर्मली बोलेंगे। हर मायोफिब्रिल में अल्टरनेट डार्क और लाइट बैंड्स होते हैं उसके ऊपर, ठीक है। एक डिटेल स्टडी जो होती है मायोफिब्रिल की वो स्टेबलाइज की जाए स्ट्रेटेड अपीयरेंस क्यों आता है, इसका स्ट्रेटेड अपीयरेंस होता है, पर वो क्यों आता है? क्योंकि यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट प्रोटीन्स डिस्ट्रीब्यूटेड पैटर्न में अरेंज होते हैं। देखते हैं क्या होता है। मायोफिब्रिल्स के अंदर दो चीज़ें आती हैं, दो प्रोटीन्स आते हैं, एक्टिन और मायोसिन। दो इंपॉर्टेंट प्रोटीन्स है, एक्टिन और मायोसिन, ठीक है, एक्टिन और मायोसिन। अब हम दोनों समझें कि भाई एक्टिन और मायोसिन होता क्या है। जो लाइट बैंड होता है वो कंटेन करता है एक्टिन को, इसको हम आई बैंड भी बोलते हैं या फिर आइसोट्रोपिक बैंड भी बोलते हैं। बात करें हम मायोसिन की, तो मायोसिन के अंदर डार्क बैंड होता है, ठीक है, जो कंटेन करता है एनिसोट्रोपिक बैंड, ठीक है, <clears throat> और इसको हम मायोसिन बोलेंगे। एक्टिन की बात करते हैं, ठीक है, एक्टिन फिलामेंट्स थिनर होते हैं एज कंपेयर किया जाए मायोसिन फिलामेंट्स से, मतलब एक्टिन जो होंगे वो थिन फिलामेंट्स होंगे और जो मायोसिन होंगे वो थिक फिलामेंट्स होंगे, इसीलिए कॉमनली हम थिन और थिक फिलामेंट्स बोलते हैं दोनों को। सेंटर के तरफ अच्छा, तो इतना आपको समझ में आया जितना मैंने समझाया। अभी हम एक डायग्राम देखेंगे, किसका किसका सार्कोमेयर का डायग्राम देखेंगे, एनाटॉमी हम देखेंगे एक मसल फाइबर का कि कैसे एक मसल फाइबर रियलिटी में दिखता है, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं डायग्राम में, आपने आप देख रहे, देख पा रहे होंगे कि ये कैसे दिखाया जा रहा है। तो आप ये वाला डायग्राम देखिए, इस डायग्राम में क्या कहा जा रहा है। और सबसे पहले मैं तो मैं लेबल कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आए कि इसमें कौन कौन से पार्ट्स क्या हैं। जैसे कि ऊपर वाला पार्ट देख रहे हो, ये वाला पार्ट हो जाएगा आपका एक्टिन, और ये जो नीचे वाला पार्ट हो जाएगा ये बोलेंगे हम इसको मायोसिन। ओके, इतना आपको समझ में आया कि एक्टिन किसको बोल रहे हैं, मायोसिन किसको बोल रहे हैं, तो आपका आधा गेम इधर चेंज हो जाएगा डायग्राम को समझना, ठीक है। तो ये जो एक्टिन और ये मायोसिन है, ये एक्टिन है, ये मायोसिन है। अब देखिए दो एक्टिन के बीच में जो लाइन है उसको हम जी लाइन बोल रहे हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये इधर एक्टिन है और इधर एक्टिन है, दोनों एक्टिन के बीच में जो लाइन है उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम जी लाइन बोलेंगे, ठीक है। और, और, और भी यहाँ पर होता है। और ये एच जोन क्या होता है, एच जोन क्या होता है, ठीक है, एच जोन क्या होता है हम समझेंगे डिटेल में। ये एच जोन होता क्या है, एच जोन क्या होता है कि भाई ये जो दोनों एक्टिन है ना, दोनों एक्टिन के बीच का जो गैप है, दोनों एक्टिन के बीच का जो गैप है, ठीक है, मायोसिन जैसे कि नीचे लगा हुआ है, दोनों एक्टिन के बीच में जो गैप है उसको हम एच जोन बोलेंगे। और दोनों जी लाइन के, देखो ये जी लाइन, ये जी लाइन, दोनों जी लाइन के बीच का जो गैप है उसको हम सार्कोमेयर बोलेंगे। हम समझेंगे सब क्या होता है, डिटेल में समझेंगे। पहले अभी डायग्राम को समझिए, वरना आपको समझने में थोड़ी सी दिक्कत होगी। और जैसे कि आप ये, ये वाला डायग्राम देख सकते हैं, ये वाले डायग्राम में बेसिकली ये रियल इमेज है, ये डायग्राम में समझाया था, ये रियल इमेज है। रियल इमेज में आपको कैसे पता चल रहा है, थोड़ा मतलब समझते हैं। जो जी लाइन जैसे कि आप देख सकते हैं, ये वाला जो जी लाइन है वो यही जी लाइन है। देखिए एक्टिन लाइट फिलामेंट्स होते हैं, दोनों का कलर लाइट है एकदम, जैसे देख सकते हो बीच में ब्लैक है, मतलब जी लाइन है। और बीच वाला आप ये वाला पोर्शन देख रहे होगे, ये वाला पोर्शन इसके अंदर क्या है कि भाई जैसे कि देख सकते हो इधर एक्टिन भी है, मायोसिन भी है ये वाले एरिया में, तो ये बहुत ज़्यादा डार्क हो गया है। और बीच वाले में सिर्फ मायोसिन है, ठीक है, इसलिए थोड़ा सा डार्क नहीं, कम कम डार्क है। तो इस जो पोर्शन है इसको हम, ये जो पूरी लाइन है उसको हम एम लाइन बोलेंगे। इतना समझ में आया, इतना आपको समझ में आया तो अभी हम डिटेल में देखेंगे ये कैसे सारी चीज़ें होती हैं। तो चलिए अब हम अपनी NCERT की तरफ रीड करना, लाइन टू लाइन रीड करेंगे कि भाई कैसे क्या होता है, ठीक है। तो लोकोमोशन मूवमेंट, तो ये जैसे कि मैंने इतना सारा वीडियो बना मतलब इतना सारा आपको समझा दिया था कि भाई मतलब लोकोमोशन क्या होता है, मूवमेंट क्या हो रहा है, बेसिकली यहाँ पर वही समझाया गया। आप एक बार इसको ज़रूर एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। जैसे वीडियो खत्म होता है आप ज़रूर इसको एक बार चैप्टर को पढ़ लीजिएगा, ठीक है, इससे आपको आइडिया हो जाएगा और अच्छे समझ में आएगा। मैंने आपको सबको समझा दिया, आपको कोई मतलब दिमाग लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस एक बार आप समझ लीजिए, आपका सारे माइंड में रिकॉल होता रहे टाइप्स ऑफ मूवमेंट्स, ये सारी चीज़ें मैंने पढ़ा दी हैं अभी अभी, समझे। थोड़ी वीडियो लंबी हो रही है, सॉरी गाइस, ठीक है।
मसल से मैंने पूरा समझा दिया, यह वाला समझ लीजिएगा। आपको समझने में दिक्कत कहाँ आएगी मैं बताता हूँ। आपको समझने में दिक्कत आएगी यहाँ से, ईच ऑर्गन skeletal muscle वाले पार्ट से आपको ये वाला पूरा पोर्शन समझने में थोड़ी दिक्कत आएगी, ये पूरा पैराग्राफ तो मैं पूरा समझा देता हूँ, ठीक है। <clears throat> इसके बाद आप खुद से एक बार घर से पढ़िएगा ज़रूर, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। हर ऑर्गेनाइज skeletal muscle हमारी बॉडी में बना होता है मसल बंडल्स या फिर फैसिकल से, जैसे कि मैंने बताया है, ठीक है। तो साथ में पकड़े हुए होते हैं, हेल्ड टुगेदर मतलब होता है आपस में जकड़े हुए हैं, पकड़े हुए हैं, ठीक है। कॉमन कलेक्जन कनेक्टिव टिश्यू की मदद से जो मसल फाइबर्स है वो सारे साथ में हैं, जिसे हम फैसिया बोलेंगे। हर मसल बंडल कंटेन करता है बहुत सारे मसल फाइबर्स, ठीक है। हर मसल फाइबर लैंड होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के द्वारा। प्लाज्मा मेम्ब्रेन को हम सार्कोलेमा बोल रहे हैं, ठीक है। एनक्लोजिंग द सार्कोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म को सार्कोप्लाज्म बोल रहे हैं। मसल फाइबर के अंदर अंदर सार्कोप्लाज्म होता है, सार्कोप्लाज्म के अंदर बहुत सारे न्यूक्लियाई होते हैं। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोलते हैं मसल फाइबर का, और वो स्टोर हाउस होता है कैल्शियम आयंस का। एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है मसल फाइबर का कि भाई यहाँ पर लार्ज नंबर में पैरेलली अरेंज फाइबर प्रेजेंट होता है, मतलब प्रेजेंट होता है फिलामेंट्स सार्को सार्कोप्लाज्म में, जिसे मायोफिलामेंट्स या फिर मायोफिब्रिल्स बोलते हैं। हर मायोफिब्रिल में अल्टरनेट लाइट और डार्क बैंड्स होते हैं। एक डिटेल स्टडी मायोफिब्रिल की स्टेबलाइज की है, जो स्ट्रेटेड अपीयरेंस होता है वो ड्यू टू डिस्ट्रीब्यूशन होता है जो प्रोमिनेंट इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स का, जिसे हम एक्टिन और मायोसिन बोलते हैं। जो लाइट बैंड्स होता है कंटेन करता है एक्टिन और उसको हम आई बैंड बोलते हैं, फिर आइसोट्रोपिक बैंड बोलते हैं। जहाँ पर डार्क बैंड जो होता है जिसको हम एनिसोट्रोपिक बैंड भी बोलते हैं, जो कंटेन करता है मायोसिन को। दोनों proteins, both the proteins arrange होते हैं रॉड लाइक स्ट्रक्चर्स में parallel to each other as a longitudinal axis of the myofibrils. जो एक्टिन फिलामेंट्स होते हैं थिनर होते हैं as compare to myosin filaments, इसलिए हम उसको थिन और थिक फिलामेंट्स रिस्पेक्टिवली बोलते हैं। सेंटर की तरफ जो हर आई बैंड होता है वो इलास्टिक फाइबर होता है, जो हम जी लाइन बोलते हैं, जो बाइसेक्ट करता है। ये मैंने समझाया था। देखिए अगर मैं डायरेक्ट आपको एनसीईआरटी रीड कराता वहाँ समझाने की कोशिश करता तो थोड़ा समझने में दिक्कत होता। हमने पहले से आपको समझा दिया कि जी लाइन क्या होता है, ठीक है। अगर आपको नहीं समझ में आता ना अभी भी तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से मतलब वापस से बैक से देखिए, आपको और समझ में आएगा ज़रूर, ठीक है। जो थिन फिलामेंट्स होते हैं फर्मली अटैच होते हैं जी लाइन से। जो थिक फिलामेंट्स होते हैं ए बैंड, वो उसको हम held together middle layer band और थिन फाइब्रस मेम्ब्रेन, जिसे हम एम लाइन बोलते हैं। मैंने एम लाइन आपको समझाया था। जो ए और आई बैंड्स होते हैं वो अरेंज होता है alternately throughout the length of the myofibrils. जो पोर्शन होता है मायोफिब्रिल का between two successive Z lines, उसको हम फंक्शनल यूनिट बोलते हैं और कॉन्ट्रैक्शन बोलते हैं, जिसे हम सार्कोमेयर बोलेंगे। अच्छा, सार्कोमेयर मेरे बहुत समझाएंगे। सार्कोमेयर क्या होता है मैं समझा देता हूँ कि दो जैसे कि आप देख सकते हैं जो जो दो जी लाइन है, दो दो जी लाइन के बीच का जो ये पूरा पोर्शन है इसको हम बोलेंगे सार्कोमेयर। मतलब यहाँ पर कॉन्ट्रैक्शन होगा, मसल का कॉन्ट्रैक्शन यहीं पर होगा, मेन यूनिट यही है, ठीक है। और मसल का कॉन्ट्रैक्शन क्या होगा, सार्कोमेयर में, सार्कोमेयर होगा, ठीक है। मसल कॉन्ट्रैक्शन को हम सार्कोमेयर बोलेंगे दो साइड जी लाइन्स के बीच में।
ठीक है। रेस्टिंग स्टेट के अंदर जो एजेस होते हैं थिन फिलामेंट्स के, on either side of the thick filaments partially overlap the free end of the thick elements leaving the central part of the thick filaments. Okay, मतलब जब रेस्टिंग कंडीशन में क्या होगा, ठीक है, रेस्टिंग कंडीशन में ये ये ही होगा। रेस्टिंग कंडीशन में जैसे कि आप देख सकते हो ये एक्टिन एक्टिन फैले हुए हैं, बीच में मायोसिन रह गया थोड़ा खाली, ये रेस्टिंग स्टेज है। जैसे आप कॉन्ट्रैक्ट करोगे सब भर जाएगा, ठीक है। ये जो देख रहे हो एक्टिन मायोसिन के ऊपर आ जाएगा पूरा, ठीक है। अम, जो सेंट्रल पार्ट होता है थिक फिलामेंट का, जो ओवरलैप नहीं होता है फिलामेंट से, उसको हम एच जोन बोलते हैं। इतना समझ में आया आपको? इतना समझ में आ गया। हम स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन देखेंगे ज़रूर, ठीक है। इतना आपको समझ में आया। अगर आपको वीडियो समझ में आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। ये वाली पूरे, ये वाला पूरा पोर्शन हमने समझा दिया। अगर आपने पुरानी वीडियो हमारी नहीं देखी है इस टॉपिक के बारे में, हमारा थर्ड पार्ट है, हमारा जो फर्स्ट पार्ट था वो skeletal muscle के ऊपर था, तो दूसरा पार्ट है वो हमारे जॉइंट्स एंड डिसऑर्डर्स के ऊपर था। अगर आपको वो वाला पार्ट समझ में नहीं आया, मतलब अगर आपको, अ, वो वाली वीडियोस चेकआउट करनी है तो आप ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं। हमारा जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। सपोर्ट कीजिए इस चैनल को guys, and thank you for watching, thanks for watching.